देई तरसाय्ट कि आपको सह görए करता है वानस में आपको जॉब्राइट आपके चैनल में स्वागत करता हूं तो आज हम झाल डिसकस करेंगे। इस टॉपिक का प Falanced Calibration क्यान है इसके इसे बारे में वारा वीडि습니까 करौेंगा तो सबसे पहले हम आपको बताते है balance calibration क्या होता है balance calibration is the quantitative comparison यह जो है quantitative comparison किसी quality होता है quantity को compare करते है कैसे compare करते है to check the rating of balance display with a reference weight in splash on the pan मनलब जो balance होता है electronic balance होता है उसके हम reading जो होती है display जो reading आती है उसको एक reference weight से हम उसको compare करते है मालनेज़े मेरा weight box मेरा weight है वो 5G है तो हमने 5G का reference weight लिया उसको balance के pen platform पे रख्णा उसकी जो display value आई मालनेज़े display value 5G जा तो उसके हम reference check करते है है difference इसके एक्च Calvin value check करते हैं कि हमारा balance सही काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है क्योंकि balance के उपर हमारा जो काम करते है जो आख्यों जो हांगी सारी activity उसी कोğोपर डिपेंट करते है कि हमारा रहे गाई बैलन्स हमारा सही काम किया तो हमको जो drug amount अचाती है या जो भी हम dispense तो balance का calibration एक पहला method है repeatability, accuracy, sensitivity, linearity and eccentricity पास method है balance calibration के यह जो हम topic discuss कर रहे हैं इसका हमने results लिया है USP की guideline 41 और USP की guideline 1251 और European Pharma Covia के guideline 2.1.7 तो हमारा जो reference रहेगा उस chapter से रहेगा तो अब हम 1 by 1 method discuss करेंगी तो सब्सक्राणला method आज में discuss करेंगी repeatability repeatability means होता है repeatability को हम और नाम से जानते हैं एक नाम इसका repeatability इसको precision भी बोल सकते हैं uncertainty यह सारे चीज़े repeatability के अंतरगर आती है repeatability मतब जैसे कोई balance है हमारा एक बार हमने वेट किया दो बार वेट किया तीम बार वेट किया मतलब हम time to time ऐचा तो नहीं कि time करणी हमारा balance का value गला दिखा रही है मालशे कि हमने उसको एक बार वेट किया एक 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 दूसरे बाट किया तो वो हमारा balance खराब जोजबता है तो हमको एक limit मना रखती है कि उस limit के अंदर कर हमारा balance का limit आना जीए तो repeatability का procedure क्या है procedure में क्याता है weight of standard weight into ten times मतलब कि सब्सक्राइब पहले जो हमारा standard weight रहते है इसके गाइड़ाइब में 5 gram लिखा रहा है लेकिं हम 5 kg का balance रहा है उसको एक हम बन सा करेंगे इसको समझाने के लिए आपको बता रहा है कि साथ के बालाइब 5 kg का हमने balance लिए 5 kg का weight है वो हमने राख लिशे है उसको 10 times 10 times इसको रखेंगे इसको नोट करेंगे उसको नोट करेंगे उसके बाद इस दुबार से उसको अलोट करेंगे तो यह दुबार रखेंगे इसको नोट करेंगे ऐसे हम 10 times करेंगे उसके बाद उसके बाद तर standard deviation करेंगे standard deviation standard deviation का formula है sigma x minus x square divided by n minus 1 का whole root मतलब की एक फार्मा तो यह है यदि आप मैथमेटिकली करना चाहिए और यदि आपके पास सिस्टम अब लेवल है आप पास एक्सल अब लेवल है एक्सल सीट अब लेवल है तो आप उसका फार्मा से लगा देते हैं बराबर इस इवाइड वी उसके पाद जो रेंज आपको सबीकर पास सब्सक्राइब लेवल है जिस रेंज और आपको सब्सक्राइब लाएं तो इसमें से हमको इसका निकाल ला है तो SDDEV और shift दबाकर के हम 9 दबाते हैं तो हमारा fact start लाता है उसके बाद हमने यहां से यहां से ले करके यहां तर्क की बाएगा अलग करते हैं लग फिर बीटू से बीडार्य में वैलली यह B2 से B11 की वैल्यू सेलेट करके हम इसको इंटर जैसे दबाएगे कैसे हमारा standard deviation 18 तो find the standard deviation and put the value in formula, formula क्या है इसका, formula है इसका 2 into sd divided by standard deviation into 100, तो दो होने standard deviation जो हम निकालेंगे उस मतड़ से और उसको घाग करेंगे जो हमने standard weight रखा है, उसका जो certificate value रहे, जो true value से हम divide परेंगे, तो हमारा ये repeatability आज़े रहेगा, repeatability आने के बाद, हम इसको, जो हमारे limit दे रहे है, not more than 0.1%, not more than 0.10%, ये हमारे limit है, जो हमारा balance का repeatability है, वो हमारे इस limit के अंदर आने चाहिए, ठीक है, तो आप थोड़ा सा आपको बता करें, operating range के बाले किया होता, operating range, balance के जो हम कां कर रहे है जैसे मालने इचा हमारा 60 kg के balance है, तो हम 60 kg के balance में, 60 kg के फुरा weight यूज नहीं कर सकती, क्यों नहीं कर सकती, तो तो थोड़े से भी जादा है, यदि आएगा display, तो हमको balance में सोर नहीं होगा, तो हमको, काम के बारे में पता चल जाएगा, जैसे य करने के एक फर्वला लिस्ट कांट इंटू 20 अलग अलग कंपडी में अलग अलग वैरी करता है कोई कंपडी लिस्ट कांट इंटू इनकी इन होती है हम यहां बें लिश्ट कांट इन्टी जो हमारा साथ केजी का बैगस है उसका लिश्ट कांट जेरोग वाइए तो बिजस्ट कांट इन्टी बराबर हो गया हमारा सो ग्राम और इसको कजी में करेंगे जो 0.100 kg हो गया और मैक्समुम कैपिसिटी भी अलग कर देती है, balance capacity का, कोई company ये कर दी है कि अपना, वो कर देती है, 75% कोई company 80%, यहां पर हमने 75% की लिए, तो balance माल लिजए 60 kg, 75% में 45 kg, तो हमारी जो operating range के आ रही है, 0.100 से 45.00 operating range होगी है, मतलग कि, जो हमको weight परपॉम करना है, इस balance पर हम, यहां से यहां तक की पर पॉम करेंगे, इससे कम जादा है, हम इसके नहीं करेंगे, क्योंकि हमको इस यहां चाहिए, और तो हम इसी balance का, इसी working range का हम use करेंगे, तो एक चीजा भी आपने सुनना होगा बात में, least count, least count क्या होता है, least count यह होता है, कि जैसे, माल लिजए, कोई balance का scale interval, interval मतलब की 0.005 0.010, 0.015, इसमें इसका interval आ रहा है, कितना interval आ रहा है, हमें सब 5 का interval आ रहा है, जो least count होता है, minimum difference या थे skill interval होता है, उसे हम least count बोलते है, least count सबसे छोटी value होती है, 0 के बाद, 0 के बाद किस जो सबसे छोटी value होती है, उसे least count कहते है, ठीक है, तो हमारा least count हो जाने, और हमारे standard deviation का formula उन्हें आपको बताया ही था और spirit level के है कि इसको क्या होता है spirit level के होता है कि जब भी हम balance care calibration करने हैं तो सबसे पहले हमको 2-4 चीजे पहले ध्यान लखाएं पहले बाद balance care cleaning चेक के लिए हैं cleaning निसो हो रहे, पुरा सही से cleaning हो रख रहा है उसके पश्चाद हम यह करेंगे spirit level spirit level जैसे balance हमारा उसकी 4 platform बराबर है की नहीं है तोगि यह balance दिर्शा होगा तो उसकी actual rating नहीं दिखा पाई तो हम उसको spirit level में बोलते है spirit level मनला उसकी bubbles रहता है माले जैसका bubble रहता है, वो bubbles इसके बीज में आना चाहिए वो किसी-किसी balance में brain store रहता है और किसी-किस balance में यह होता है कि उसको बाहर से हम एक ऐसा आता है उसको हम उससे spirit levels को check करते है बाहर से जैसे daster है इसी की तरह रहता है उसमें जो हमारा बीच में उसकी bubbles बीच काने चाहिए उससे यह होता है कि जो हम देखा बैलन्स का platform है आपको बता देखा बैलन्स का platform है यह थी थोड़ा सा अब आपने देखा water का level ऐसा होता है और gravitational force ऐसा लगता है तो इसके-इसके बीच में 90 का angle लगता है तो इसी को यह हमेंसर 90 angle को maintain करने के लिए हमारा यह आता है यह हम चारी स्क्राइब रहते हैं जिसे हम maintain करते हैं 0 कभी भी हम balance करते हैं तो उसका 0 करके हम करते हैं कभी-कभी हम करते हैं कि जैसे balance हम calibration करने 0 चेक कर ना भूल गें तो हमारी गल्द फ्रीडिन आ जाती है और तीसरा कभी तो हम देखते हैं कि अश्या होता है कि अश्या है एक चु है एक चु से मतलब एर का moment होता लेता है तो कभी भी हमारा balance उसकी नहीं रहना चाहिए जहां पर एर का flow हो तो एर के flow से वहां पर balance हमारा हो जाता है तो हमको थोड़ा सा एर के साइड में रखना चाहिए अब लिश्ट काउंट, स्केल एंक्रवल, स्प्रीड लेवल, डिस्प्ले वेल्व को आप जाते है जो आपकी डिस्प्ले करेगी और दिस्प्ले करेगी और दिस्प्ले वेल्व को एक ही चीज़ है प्रीड योटा है जो बैलांश है बैलेंसे का जो एक उतना है नमिनल अलवी नमिनल बैलू और स्टीकट बैल्यू और रॉ एं तीनों में कन्स्प्लीज है जो जह पांश केजी है किसी पर थे आउनल बैल्यु हो नाम दे लिःक है तो वेंड के जाना है, वहले होगी कि देखा लिखा ऊगाया है, वह कहाई इस गट सब्सक्राइब्र करना है ही कुल्च ऑप तो वह शाओक है वहां पहले सा जाए बाद बाद कि दिखा जो तो आख पहले जहां मेंजाना हां कि के बेट है तो उसके जीरूजुड पाइज मालथकि एक्टरी सी जाता रेती है तो वो से इपट बैलू में मैं से अंतर देता तो जो सेटिट वैलू है और टू बैलू और वो अगए वह प्रूर लगाएंगे तो यहां थे हम उसकी तो में बताया तो यह पहला दो कि इसी में मैंने आपको डिस्कस कर दिया अब मैं आपको अग्लय वीडियो में आपको बताऊंगा अपना यहां तक आपने मेरा वीडियो देखिया इसके लिए आपका धन्दवार थांक यू